हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एच आर छत्तीस रेवाड़ी व्लॉग्स में। सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये हमारी फर्स्ट वीडियो है हमारे चैनल पर। तो हम रेवाड़ी से जुड़ी हुई सभी जानकारियाँ और विशेषकर विद्यार्थियों से जुड़ी हुई जानकारी आप लोगों से शेयर करेंगे। जैसे कि अभी हम Indira Gandhi University में जो तीसरी बार जो date sheet है वो चेंज हुई है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं Indira Gandhi University ने तीसरी बार जो date sheet है वो चेंज क्यों की है, क्या ज़रूरत पड़ी कि तीसरी बार उसको date sheet change करनी पड़ी। क्योंकि सबसे पहले उसने 12 अगस्त को date sheet डाल डाल दी थी, जो लगभग एक महीने पहले ही डाल दी थी। तो उसके बाद कुछ विद्यार्थियों ने, जैसे कि ए बी वी पी है, इंसो है और एन एस यू आई है जो कांग्रेस की विंग है, तो उन्होंने प्रोटेस्ट किया कि अभी बच्चों की तैयारी नहीं है ये और कुछ और रीज़न भी दिए जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि एक अगस्त से paper होना चाहिए। यूनिवर्सिटी प्रशासन ने उनकी ये बात भी मान ली कि भाई उनके उनके paper हम एक अगस्त से करा देंगे और दोबारा जो date sheet है वो रिवाइज कर दी गई एक अगस्त से। लेकिन फिर से कुछ बच्चों ने कुछ प्रॉब्लम की कि भाई ये हमारे paper जल्द से जल्द है, क्योंकि अभी कोरोना की वजह से ऑलरेडी जो सेशन है वो बहुत ज़्यादा डिले चल रहा है। तो इस वजह से जो अब लास्ट सेमेस्टर के बच्चे हैं जिनको जिन्हें आगे एडमिशन लेना है या पीएचडी में एडमिशन लेना है, एमफिल में एडमिशन लेना है, मास्टर्स कोर्स में एडमिशन लेना है, तो उनका क्योंकि फिर आगे उनके एडमिशन्स बंद हो जाएंगे तो उनकी तो एक साल ख़राब हो जाएगी। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने तो उन बच्चों ने ये कहा कि हमारे paper जो लास्ट ईयर के हैं तो जल्द से जल्द कर, तो यूनिवर्सिटी ने फिर से जो date sheet है वो रिवाइज कर दी है और जो अब 28 अगस्त से अब सभी के paper कर दिए गए हैं। चल तो चलिए सबसे पहले चलते हैं अपन Indira Gandhi University की वेबसाइट पर। तो हम यहाँ पर डालते हैं, ये जैसा कि मैंने पहले ही डाला हुआ है, तो आप ऐसा कर सकते हैं, I G U dot A C dot in पर जाना है आपको। तो ये सबसे पहले अपना आ गया है Indira Gandhi University और I G U dot A C dot link है, इस पर जाना है, अपने को क्लिक करना है। तो अपने को ये अपने सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो ये मैं मोबाइल में कर रहा हूँ, आप कंप्यूटर में भी ऐसा कर सकते हैं। तो वो यहाँ से आप जाके भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी अभी मोबाइल में ही चलाएंगे क्योंकि ऑलमोस्ट बच्चे मोबाइल यूज़ करते हैं, पीसी बहुत कम यूज़ करते हैं, तो हम मोबाइल वर्जन में ही इसको देखेंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ी सी इस यूनिवर्सिटी के बारे में समझ लेते हैं कि ये जो यूनिवर्सिटी है ये 2013 में इस्टेब्लिश हुई थी। ये सबसे पहले एमडीयू रोहतक का रीजनल सेंटर था। 2013 में जब कांग्रेस की सरकार सरकार थी तो माननीय उस समय माननीय मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे, तो वो यहाँ पर आए और उन्होंने इसको यूनिवर्सिटी में इसको यूनिवर्सिटी बनाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ उन, उनको। तो इस प्रकार ये तो उस समय जो उनके वाइस चांस सबसे पहले वाइस चांसलर बने वो थे श्रीमान मोहिंदर सिंह जी, जो एक रिटायर्ड आईएएस थे। तो उन्होंने बहुत काम किया यहाँ पे यूनिवर्सिटी में और काफ़ी डिपार्टमेंट्स लाए और लाए। उसके बाद और रजिस्ट्रार उस समय जो थे रजिस्ट्रार का नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा है तो वो मैं आपको लिंक में डाल डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूँगा या बाद में बता दूँगा। तो उसके बाद उसके बाद आए डी सुरेश, जो कमिश्नर है। अपने जो, जैसे कि आप सभी को ध्यान में है कि अपने एचएसएससी में भी क्वेश्चंस आते रहते हैं कि अपने जो रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ और गुड़गांव की कमी, जो कमिश्नर है इन तीनों डिस्ट्रिक्ट्स का, वो मंडल है अपना एक तो उसके जो कमिश्नर है वो बैठते हैं। वो अपने गुड़गांव में कमिश्नर बैठते हैं तो वो डी सुरेश हैं, डी सुरेश थे तो वो बने कुछ समय के लिए। उसके बाद एस पी सतप्रकाश बंसल आए, उन्होंने कुछ काम किया। तो उसके बाद मार्कंडे आहू, डॉक्टर मार्कंडे आहूजा आए, जो अभी हाल फ़िलहाल में गुरुग्राम यूनिवर्सिटी का भी चार्ज उनके पास है वाइस चांसलर का, तो उन्हें एडिशनल दे दिया गया था। तो और उसके बाद आए अपने जो एट प्रेजेंट हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, अपने प्रोफेसर एस के गखड़ जी, अभी जो एट हाल फ़िलहाल में अपने Indira Gandhi University के वाइस चांसलर हैं। तो अभी अपने को सबसे पहले जाना है, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे डेट साइट देखने के लिए। फिर उसके बाद एग्जामिनेशंस में जाएँगे, एग्जामिनेशंस में जाएंगे तो वहाँ पे अपने को जाना है एग्ज़ाम नोटिस में। एग्ज़ाम नोटिस में जाने के बाद आप देख रहे हैं कि 16 तारीख को सब लगभग सभी डेट शीटें रिवाइज हुई हैं। ऐसा करने का कारण क्या था? बच्चों का दबाव, ऑब्वियसली बच्चों का दबाव प्रशासन पर, यूनिवर्सिटी प्रशासन पर, और एग्ज़ाम जल्दी कराने का भी दबाव था, क्योंकि सेशन सारा अप डाउन हो गया है, जिससे कि चीज़ें समय पर नहीं हो पा रही है। इसमें बच्चों का भी नुकसान है और यूनिवर्सिटी का तो ऑब्वियसली है। तो आप देख, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तो बीएससी की ये सारी, जैसे कि आप शुरू से, चलो हम शुरू से स्टार्ट करते हैं। रिवाइज थोड़ी date sheet of M tech, इसकी रिवाइज हुई है। उसके बाद date sheet of B pharmacy की रिवाइज हुई है, जिसमें सेकंड फोर्थ, जिसमें कि अपने अभी इवन सेमेस्टर्स के एग्जाम्स हो रहे हैं। तो इवन्स में कौन सा आते हैं? सेकंड, फोर्थ, सिक्स, एट्थ और टेंथ। और फिर ओड होते हैं, जो इवन्स एग्जाम्स होते हैं वो मई जुलाई में होते हैं, और जो ओड होते हैं वो दिसंबर और जनवरी में होते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। तो उनके जो रीअपेयर का फॉर्म भी है वो भी मतलब एग्ज़ाम से एक महीने पहले भरे जाते हैं, अभी हाल फिलहाल में भरे गए, आप सभी को ध्यान होगा। तो उसके बाद हम चलते हैं सबसे पहले जो अपने यूनिवर्सिटी के कैंपस में अवेलेबल कोर्सेज होते हैं। अपने कैंपस में अमूमन मास्टर्स कोर्स और प्रोफेशनल कोर्स ही अवेलेबल होते हैं, और जो अंडर ग्रेजुएट कोर्स है वो सारे कॉलेजेस में अवेलेबल होते हैं। तो अभी अपन चलते हैं M A, M S C, M com, इसकी date sheet में चलते हैं, अंदर पीडीएफ खुल गई जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये दस पेजों की पीडीएफ है, तो इसमें सभी ये इंटीग्रेटेड है, इसमें सभी डाले हुए हैं, एमए के भी सब्जेक्ट्स हैं, एमएससी के भी, एमकॉम के भी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि उनतीस तारीख से मैथमेटिक्स के शुरू हैं। उसके बाद M math with computer science है, जियोग्राफी है, बोटनी है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, जूलॉजी है, साइकोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, योगा है। तो आप ऐसा देख पा रहे हैं। फिर उसके बाद इकतीस तारीख को एम कॉम का है, इस प्रकार से। और इसकी टाइमिंग रहेगी वो साढ़े नौ से साढ़े बारह रहेगी, जो कि फोर्थ, अभी ये अभी हमने खोला हुआ है, फोर्थ सेमेस्टर की date sheet खोली हुई है। उसके बाद हम वापस आ जाते हैं और इसमें देखते हैं B L L B देखते हैं। अभी ये बी एल एल बी अभी Indira Gandhi University में ये कोर्स अवेलेबल नहीं है। Indira Gandhi University में अभी केवल तीन साल का कोर्स अवेलेबल है, जो तीन साल के लिए एल एल बी जो ग्रेजुएशन के बाद होती है वो अवेलेबल है। उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा कि कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल है Indira Gandhi University में जिसमें आप एडमिशन ले सकते हो और एडमिशन कब स्टार्ट होंगे। तो अब आप इसमें देख पा रहे हैं जैसे अपनी स्क्रीन पर सेकंड, फोर्थ, सिक्स्थ और एट्थ सेमेस्टर का ये एक इंटीग्रेटेड बनाई हुई है। इसमें अट्ठाईस तारीख को जैसे कि सेकंड सेम का paper है, आप देख पा रहे हैं। जैसे पॉइंटर्स में क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट है। फिर उसके बाद अट्ठाईस को ही एट्थ सेमेस्टर का paper है, जैसे कि लॉ ऑफ एविडेंस देख पा रहे हैं। उसके बाद उनतीस तारीख का साइबर लॉ है और तीस का जूरिस्प्रूडेंस है। तो इस प्रकार ये paper है और ये चौबीस को आठ को ख़त्म हो जाएंगे। लगभग अगस्त अगस्त में सभी के paper करा जाए, ऐसा ही यूनिवर्सिटी ने सोचा हुआ है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं कि B L B A honours fourth semester की, B A honours second semester की, बी ए सिक्स सेमेस्टर की। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो देखने के बाद एक बार वेबसाइट पर जाकर अपनी जो date sheet है उसको दोबारा देख लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि आपने क्योंकि तीन बार रिवाइज हो सकती है, हो सकता है कि आपने पुरानी आपका paper कोई दो तारीख का हो और आप जो लास्ट वाली एक अगस्त को आप रिवाइज हुई थी, हो सकता है कि आप दो का करके बैठे हो और इसमें फिर से उनतीस को हो गया हो या उससे बाद का तीन का हो गया हो, तो आपका paper छूट ना जाए। इसलिए प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है तो एक बार वेबसाइट पर जाके अपनी date sheet है जो रिवाइज डेट से सोलह तारीख को सभी लगभग सभी जो date sheets हैं सोलह जुलाई को रिवाइज हुई, तो वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। और thank you so much इतना समय देने के लिए, आपका कीमती समय देने के लिए। और आप इस चैनल को, जो हमारा चैनल है एच आर छत्तीस रेवाड़ी व्लॉग्स, आप इसको सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि IGU University से जुड़ी हुई हर छोटी से छोटी खबरें इस चैनल के माध्यम से आपके पास पहुंचती रहेगी। और इसको चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसको अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को इसको शेयर भी कर दीजिए। Thank you so much.